नमस्कार, Future Of India और आप सभी लोगों का स्वागत है। मैं हूं हिमांशु कुमार। इस वीडियो में हम बात करेंगे न्यूली लिस्टेड कंपनियों के बारे में, जैसे कि Paytm, zomato और Harsha इंजीनियरिंग के बारे में। तीनों कंपनियों में एक चीज़ कॉमन है, तीनों ने ही अपने निवेशकों के पैसा को खूब डुबोया है, लेकिन अब इनके अच्छे दिन आते हुए दिख रहे हैं। कंपनी का फंडामेंटल मजबूत हो रहा है और शेयर प्राइस में उछाल देखने को मिल रहा है, इसलिए इन कंपनियों के बारे में बात करना जरूरी है। बात इस पर भी होगी कि फ्यूचरिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से इनमें इन्वेस्टमेंट करना कितना ठीक रहेगा, कितना कारगर रहेगा। लेकिन शुरुआत Paytm से करते हैं, क्योंकि Paytm ही वह कंपनी है जिसने अपने निवेशकों को खूब रुलाया है। लेकिन Paytm के दिन बहुरने वाले हैं। Paytm के फंडामेंटल इतने मजबूत हो गए हैं कि कंपनी के प्रॉफिट में आने के चांस काफ़ी बढ़ गए हैं। एक डायलॉग आपने सुना होगा, जो डर गया समझो मर गया। शेयर बाजार में डायलॉग एकदम फिट बैठता है। वारेन बफेट कहते हैं कि आप किसी कंपनी में तब तक पैसा मत लगाइए जब तक आप उसमें पाँच या दस साल समय देने के लिए तैयार नहीं हो। लेकिन हमें क्या, हमें यदि कोई कंपनी आज पसंद आई तो आज ही उसका शेयर खरीद लेंगे और कल से उस कंपनी का शेयर प्राइस बढ़ना भी चाहिए, नहीं तो परसों उसको बेच के निकल जाएंगे। Paytm के जिन निवेशक हैं उन्होंने भी ऐसा ही किया। Paytm के जब शेयर प्राइस लगातार डाउन जाने लगा तो इसके निवेशक इस कंपनी से बाहर निकल गए। इसका फ़ायदा उठाया विदेशी निवेशकों ने, देश के बड़े बड़े म्यूचुअल फंड और ब्रोकरेज हाउसेज ने। आपको जानकर हैरानी होगा कि Paytm जब लिस्ट हुआ था उस समय Paytm में तकरीबन नब्बे परसेंट के आसपास रिटेल निवेशकों की भागीदारी थी, जो अभी कम होकर सिर्फ सत्ताईस से अट्ठाईस परसेंट के आसपास रह गई है। जबकि विदेशी निवेशक इस कंपनी के लिस्टिंग के समय सिर्फ इसमें नौ साढ़े नौ परसेंट के आसपास उनकी हिस्सेदारी थी और अभी बढ़कर तकरीबन सतहत्तर अठहत्तर परसेंट के आसपास हो गई है। आप यह बात अच्छी तरह जानते हैं कि जब किसी कंपनी में विदेशी निवेशक और बड़े म्यूचुअल फंड की हिस्सेदारी बढ़ने लगती है तो उस कंपनी में तेजी आने की संभावना होती है, ऐसा माना जाता है और ऐसा देखा भी गया है। क्योंकि विदेशी निवेशक के पास या जो बड़े बड़े ब्रोकरेज हाउस है, जो फंड हाउस हैं, उनके पास दिमाग वाले लोग, फंड मैनेजर बैठे होते हैं जो किसी कंपनी में अच्छे से अध्ययन करके ही पैसा लगाते हैं। Paytm के जो मैनेजिंग डायरेक्टर हैं विजय शेखर शर्मा, इन्होंने कहा है कि अक्टूबर तक जो लोन दिया गया है Paytm की तरफ से, उसमें तकरीबन चार परसेंट के आसपास बढ़ोतरी देखने को मिली है। आपको पता है कि Paytm आज के समय में सिर्फ पैसा भेजने और पैसा चेक करने का ही जरिया नहीं है। Paytm एक डिजिटली इकोसिस्टम बन चुका है कंज्यूमर के लिए और मर्चेंट के लिए। आप आज इससे टिकट बना सकते हैं मूवी के लिए या ट्रेन के लिए, पैसा सेंड कर सकते हैं। और सबसे कमाल की बात यह है कि ज़रूरत पड़ने पर आप Paytm की तरफ से भी लोन ले सकते हैं, वह भी बिना किसी झिकझिक के। ये बात आम जनमानस को काफ़ी पसंद आ रही है, इसीलिए लोग Paytm को ट्रस्ट करें, Paytm को अपने पास रख रहे हैं और Paytm आज के समय में घर घर तक पहुंच गया है। यही वजह है कि अब इसका फंडामेंटल होते हुए दिख रहा है। अभी सितंबर क्वार्टर के जो रिजल्ट आए हैं उसमें इस कंपनी का रेवेन्यू बारह सौ पैंतालीस करोड़ से बढ़कर चौदह सौ चार करोड़ हो गया है। वहीं पर यदि प्रॉफिट की बात करें तो प्रॉफिट में तो कंपनी शुरू से ही नहीं थी, लॉस में थी, लेकिन लॉसेस कम होते हुए दिखे हैं। कंपनी का लॉस कम होकर सिर्फ पाँच सौ नवासी करोड़ रह गया, जो कि पिछले क्वार्टर में तकरीबन साढ़े छः सौ करोड़ के आसपास था। यानी कि आप देख सकते हैं लिस्टिंग के समय से इसके कंपनी के लॉस कम हो रहे हैं और जब लॉस कम हो रहे हैं तो एक बात स्वाभाविक है कि आने वाले दो तीन क्वार्टर में लॉस पूरे कम हो जाएंगे, उसके बाद कंपनी प्रॉफिट में आ जाएगी, जैसे कि zomato अभी प्रॉफिट में आ गया है। तो आपको करना क्या है, Paytm धीरे धीरे मजबूत हो रहा है और आप मान कर चलिए कि Paytm आपको निराश नहीं करेगा। जहां से टूटना शुरू हुआ था वहां तक इसका शेयर प्राइस जरूर जाएगा। इसलिए यदि आपका इन्वेस्टमेंट इसमें है, आप अभी तक इसमें बने हुए हैं, तो देखिए नुकसान तो वैसे भी ज़्यादा हो चुका है, निकलने से कोई फ़ायदा है नहीं, समय दीजिए, paytm आपको निराश नहीं करेगा। अब हम लोग चलते हैं zomato पर। zomato फूड सर्विस प्लेटफॉर्म है, ऑनलाइन फूड डिलीवरी का कार्य करता है। सितंबर क्वार्टर रिजल्ट आने के बाद कंपनी के शेयर प्राइस में ज़बरदस्त उछाल देखने को मिला है। आज के दिन भी इस, आ, कि इसके शेयर प्राइस में एक अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल रही है। तकरीबन सत्तर रुपये के आसपास जब मैं यह वीडियो बना रहा हूँ तब इसका शेयर प्राइस ट्रेड कर रहा है। सितंबर क्वार्टर में इस कंपनी का रेवेन्यू बढ़कर ग्यारह सौ बत्तीस करोड़ से ग्यारह सौ अठहत्तर करोड़ हो गया है। वहीं पर यदि इस कंपनी के प्रॉफिट की बात करें तो आपको पता है लिस्टिंग के समय से ये कंपनी भी लॉस में थी, लेकिन पहली बार सितंबर 2022 में यानी कि क्वार्टर टू के रिजल्ट में कंपनी प्रॉफिट में आई है। पिछले क्वार्टर में जहां इस कंपनी को एक सौ अड़तीस करोड़ रुपए का लॉस था, वो लॉस सब खत्म हो गया और कंपनी तकरीबन बारह करोड़ के आसपास प्रॉफिट में आ गई है। बारह करोड़ छोटा प्रॉफिट है ये मत देखिए, एक सौ अड़तीस करोड़ का इस कंपनी के ऊपर लॉस था, उस लॉस को भी कम किया है, यह भी देखिए। यानी कि कंपनी का फंडामेंटल मजबूत हो रहा है। और ये मजबूत क्यों हो रहा है आपको पता है, आज के समय में zomato सिर्फ खाना पहुंचाने का ही काम नहीं करता है। zomato जिस रेस्टोरेंट से खाना लेता है उनको कहता है कि आप जो सब्जियां बाहर से खरीदते हैं वो मुझसे ले लीजिए। zomato अपना बहुत बड़ा स्टोर बनाया है जहां यह ताज़ी सब्जियों से लेकर ज़रूरत के हर एक चीज़ रेस्टोरेंट का जो काम का चीज़ होता है रखा हुआ है, और इसके पास जितनी भी रेस्टोरेंट की चैन है सबको अपने तरफ से आ, उनको जो ज़रूरत की चीज़ें होती हैं उनको डिलीवर करता है। सुनने में ये भी आ रहा है कि zomato जो ब्लिंकिट है उसको एक्वायर करने जा रहा है, तो कहीं ना कहीं बिजनेस एक्सपेंड कर रहा है, जिससे इस कंपनी की कमाई बढ़ रही है, कमाई बढ़ रही है तो कंपनी का प्रॉफिट भी बढ़ना स्वाभाविक है। अब जब zomato में अच्छे दिन देखने को मिल रहे हैं तो बड़े-बड़े जो ब्रोकरेज हाउस होते हैं उन्होंने भी इस कंपनी के शेयर प्राइस को लेकर टारगेट दिए हैं। जेफरीज ने इस कंपनी के शेयर प्राइस को सौ रुपये तक जल्द जाते हुए जाने की बात कही है। वहीं पर जो जेपी मॉर्गन ने एक सौ बीस रुपये का टारगेट zomato को लेकर दिया है। अब एज ए आम निवेशक हमें क्या करना है, यदि आपका इन्वेस्टमेंट है तो बने रहिए, नहीं है तो सही समय देखकर zomato का शेयर बाई कर लीजिए, zomato भी आपको निराश नहीं करेगा। बात करते हैं Harsha इंजीनियर की। Harsha इंजीनियरिंग इंटरनेशनल लिमिटेड इस कंपनी का पूरा नाम है। देखिए ये कोई कॉलेज नहीं है, Harsha इंजीनियर एक कंपनी है जो स्टील, ब्रास और पॉलीमाइड जैसे चीज़ों का मैन्युफैक्चर करता है। इंडिया और चीन के अलावा यूरोप के रोमानिया में भी इस कंपनी का बिजनेस है। बिजनेस काफ़ी फैला हुआ है, कारोबार फैला हुआ है, लेकिन जैसे कि मैंने बस शुरू में ही बताया, यह भी न्यूली लिस्टेड कंपनियों में देखा गया है कि शेयर प्राइस सामान्यतः लिस्ट होने के बाद से नीचे ही आते हैं, तो इसलिए मैंने इसको zomato और paytm के कैटेगरी में ही रखा है। अभी देखिए Harsha इंजीनियर नया कंपनी है, कंपनी नया नहीं है, शेयर बाजार में लिस्ट नया हुआ है, लेकिन मैंने अध्ययन किया है कि इस कंपनी का फंडामेंटल ठीक है, फंडामेंटल में कोई दिक्कत नहीं है। तकरीबन सैंतीस सौ करोड़ के आसपास इस कंपनी का मार्केट कैप है और मार्केट कैप के लिहाज से कंपनी का जो फंडामेंटल जैसा होना चाहिए ठीक उसी तरीके से है। शेयर प्राइस चार सौ छः रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। ये हालांकि डाउन होने के बाद अभी इतना कम हो गया है, लेकिन आपको इस पर भरोसा करना होगा और इसमें समय देना होगा। समय देना भी चाहिए क्योंकि कंपनी का कुछ जो बिजनेस मॉडल है कुछ अलग तरीकों का है और आप समय देंगे तो ये कंपनी भी आपको निराश नहीं करेगी। उम्मीद करता हूँ तीनों कंपनियों के बारे में जो बातें मैंने आपको बताई आप उसे अच्छी तरीके से समझ पा रहे होंगे। यह अपडेट आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी, वीडियो पसंद आई होगी। यदि आपके पास शेयर बाजार में इन्वेस्टमेंट करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप Angel One के साथ अपना Free Demat Account ओपन करा सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।